चौथा घर Kundli का सबसे महत्वपूर्ण घर है, क्योंकि यह घर हमारे मन और जीवन के सुखों और सुकून को दर्शाता है। चंद्रमा मन का कारक है और बृहस्पति धर्म का। अगर मन धर्म से परिपूर्ण हो और इंसान धर्म की राह पे चले तो जिंदगी में उसे किसी बात का भय नहीं होता। इस घर में बृहस्पति का स्थान अधिक अनुकूल और शुभ फल देता है। चौथे भाव में बृहस्पति की उपस्थिति व्यक्ति को बुद्धिमान, धर्म का आदर करने वाला और सुलझा हुआ बनाती है। उसे अच्छे परिवार, घर और वाहनों का सौभाग्य प्राप्त होता है। ऐसे जातक धार्मिक, शिक्षित, विद्वान, जानकार और सहायक होते हैं। बृहस्पति के लाभकारी गुण जातक को विरासत में मिलेंगे। इस तरह के जातक समृद्धि और खुशी के साथ लंबा जीवन जीने वाले होते हैं। यदि चौथे घर में बृहस्पति के साथ राहु बटा केतु जैसे अशुभ ग्रह का साथ है तो सकारात्मक परिणाम काफी कम हो जाएंगे। विशेष एक, यह घर बृहस्पति के मित्र चंद्रमा का है, इसलिए यहाँ बृहस्पति बहुत अच्छे परिणाम देता है। दो, जातक को दूसरों के भाग्य और अपने भाग्य को तय करने की शक्तियां प्रदान करता है। तीन, उसे सरकार की ओर से सम्मान के साथ धन भी मिलता है। चार, जैसे जैसे वह बूढ़ा होगा उसकी समृद्धि और पैसा बढ़ेगा। पाँच, अगर उसने घर पर मंदिर बनाया हो तो बृहस्पति उपरोक्त वर्णित परिणाम नहीं देगा और जातक को गरीबी और विवाहित जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अनुभव। छह, जन्म समय धर्म स्थान का पास होना बृहस्पति शुभ की नींव होगी। सात, माता धर्मी और नेक स्वभाव की होगी। आठ, माता खानदान यानी ननिहाल का फल उत्तम होगा। नौ, चरित्रवान, स्वभाव में उत्तम पत्नी, संतान से सुखी, मकान वाहन से युक्त होगा। दस, जब खाना नौ दस खाली हो तो बृहस्पति सोया हुआ होगा। अब जातक का चवालीस वर्ष की आयु के बाद भाग्य उदय होगा। ग्यारह, किसी को अपना नंगा शरीर ना दिखाए वरना धन हानि होगी। बारह, मांस शराब घर में ही खाने पीने वाला होगा। तेरह, माता का विरोधी होगा और वाहन दुर्घटना का भय। चौदह, अपने काम आप बिगाड़े। पंद्रह, धन संबंधी परेशानी अक्सर आती रहेगी। सोलह, घर में टूटी छतरी खिलौने होंगे। सत्रह, वाहन का बीमा नहीं करवाया होगा। अठारह, जातक किश्ती या समुद्री जहाज पे काम करता हो तो बृहस्पति की बुरी हवा जोरों पे होगी। निशानियां। उन्नीस, घर में किश्ती की फोटो या स्टैचू होगा।
बीस घर का कोई बुजुर्ग सन्यासी होगा। इक्कीस माता का चेहरा गोल और तेजवान होगा। सावधानियां। बाईस घर में मंदिर का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। तेईस अपने बड़ों का ध्यान रखना चाहिए। चौबीस अपने शरीर को दूसरों के सामने उजागर न रखें। पच्चीस फटी बनियान न पहने। छब्बीस दूसरों के सामने नंगा बदन मत दिखाएं। सत्ताईस अपने परिवार के पुजारी का आशीर्वाद लेते रहें। अट्ठाईस अपने चरित्र को साफ रखें। उनतीस बुजुर्ग लोगों का ध्यान रखें। तीस टूटी छतरी, टूटे खिलौने या किश्ती की फोटो स्टैचू का साथ ना रखे। इकतीस पर स्त्री से दूर रहे। बत्तीस बुजुर्गों की आज्ञा का पालन करता रहे। तैंतीस गंगा जल घर में अधिक मात्रा में ना रखे या बंद पड़ा ना रखे, निरंतर इस्तेमाल करता रहे। चौंतीस धर्म स्थान का प्रसाद घर लेकर ना आए। उपाय। पैंतीस सांप को दूध पिलाएं। छत्तीस तीर्थ यात्रा पर जाएं और भगवान से प्रार्थना करें। सैंतीस पीपल का पेड़ लगाएं। batting. माँ का परमात्मा में अटूट विश्वास होता है। माता का गोल चेहरे और हंसमुख स्वभाव की होती है। घर में संतों गुरुओं का आना जाना होता है। जातक की अही सेहत और अच्छी पर्सनालिटी होती है। घर का आंगन बड़ा होता है। घर में मंदिर स्थापित किया होता है। कम मेहनत किए अधिक लाभ मिलता है। गुरु खराब तो चरित्र खराब होता है। कामकाज में प्रमोशन नहीं मिलती या अधिक मेहनत करनी पड़ती है। गुरु खराब तो घर में दारू पीने की आदत होती है। गुरु खराबा तो माता की लंबी दवाई चलती है। गुरु खराब तो घर में भगवान की फटी फोटो या खंडित मूर्ति होती है। गुरु खराबा तो माता की लाल चुनरिया गांठ लगी घर पर पड़ी होती है। घर में टूटे खिलौने, टूटी छतरी होती है।